दोस्तों, सबको नमस्कार। मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम चिकन बना रहे हैं। वो चिकन का रेसिपी आप लोगों के साथ सोचे हम शेयर कर लेते हैं दोस्तों। तो हम यहाँ पे सरसों का तेल गरम कर लिए हैं, उसमें डाल दिए हैं पंचफोरन। पंचफोरन पकने के बाद हम यहाँ डाल दिए हैं तीन बड़े साइज़ का प्याज पीस के रखे थे, वो प्याज। और फिर इधर हम मसाले भी पीस लिए हैं और यहाँ पे हम टमाटर अभी पीस रहे हैं दोस्तों। तो मसाले में है मेरा अदरक, लहसुन, जीरा, काली मिर्ची, धनिया, चार छोटी इलायची, सात आठ दाने लौंग, एक बड़ी इलायची। ऐसे ही सब मसाले हम दोस्तों इसमें पीस लिए हैं। बिल्कुल फ्रेश घर में तैयार किए हैं मसाले। और घर में तैयार जो होता है मसाला दोस्तों वो बिल्कुल ही अच्छा टेस्ट होता है, बिल्कुल फ्रेश रहता है हर चीज़, इसलिए उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हम यहाँ पे मसाले फ्राई करने के लिए रख दिए हैं और ये धीरे धीरे भून रहा है दोस्तों। इसको बीच बीच में हिलाते भी रहेंगे हम यहाँ पे ताकि नीचे लगे नहीं और मेरा मसाला तैयार हो जाएगा। नमक हल्दी भी हम डाल दिए। नमक आ, आप अपने हिसाब से लीजिए और हल्दी जो है हम नॉन वेज में थोड़ा सा ज़्यादा खाते हैं सब्जी के हिसाब से, तो वो हल्दी भी डाल दिए। और यहाँ तीन बड़ा साइज टमाटर का हम प्यूरी बना के रखे थे, वो टमाटर भी डाल दिए अब, क्योंकि मेरा प्याज भी फ्राई हो चुका था और प्याज फ्राई होने के बाद हम मसाले डाल दिए थे। और मसाले जब फ्राई हो गया, मेरा साइड से तेल छोड़ने लगा, तो हम यहाँ पे टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर भी अब होने वाला है, टमाटर हो चुका है, टमाटर भी साइड से तेल छोड़ने लगा है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे चिकन। चिकन दोस्तों मेरा लगभग सवा किलो है ये। अब हम धीरे धीरे मसाले में चिकन को अच्छे से मिलाएंगे ताकि मसाला और चिकन अच्छे से मिल जाए। अब यहाँ हो मिल चुका है दोनों अच्छे से। अब इसको हम ढक देंगे। ढकने के बाद हम तीन चार मिनट बाद हम फिर से देख रहे हैं। हाँ, अब ये चिकन भी थोड़ा पानी छोड़ चुका है, तो ये मेरा मसाला अब बिल्कुल जलेगा नहीं, क्योंकि पानी हल्का हल्का पानी हो चुका है। अब हम इसको फिर से हिला के स्लो गैस कर, मीडियम गैस करके और ढक के रख देंगे। ऐसे ही दोस्तों हम बीच बीच में देखेंगे और लगभग 20 मिनट इसको पकने देंगे। 20 मिनट के बाद हम दे चेक करेंगे कि मेरा चिकन कितना पका, अच्छे से गल जाएगा तो फिर हम इसको उतार लेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, फिर तड़का लगाएँगे बाद में हम इसमें। तो दोस्तों, आपके पास अगर यदि धनिया पत्ता हो तो वो डाल सकते हैं, करी पत्ता डाल सकते हैं और मेथी का, मेथी भी डाल सकते हैं, कस्तूरी मेथी जो होता है। आपकी मर्ज़ी है दोस्त, आपके पास क्या अवेलेबल है उसमें से कुछ भी हो, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं। दोस्तों, ये फ्रेश मसाले होने के वजह से फ्रेश चिकन है, फ्रेश मसाले हैं, इसके वजह से आपका ये चिकन का टेस्ट बहुत ही अच्छा होने वाला है।
दोस्तों, कभी आप ट्राई करिए, बहुत ही अच्छा बनेगा। और दोस्तों, यहाँ पे अगर यदि आपको ग्रेवी देना हो तो आप इसी स्टेज में ग्रेवी भी दे सकते हैं। जैसे कि देखिए, मेरा चिकन बिल्कुल पक के तैयार हो चुका है। चम्मच से ही ये चिकन अलग हो रहा है। अगर यदि आपको अच्छा लगे ग्रेवी वाला तो ग्रेवी दे दीजिए, अगर ग्रेवी नहीं देना है तो आप ऐसे ही रहने दीजिए।
अब ये चिकन बिल्कुल पक के रेडी हो चुका है। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। एक चम्मच घी ले लिए हैं, घी गरम होने देंगे। इसमें हम घी गरम हो चुका है, जीरा, पंचफोरन और दो लाल मिर्ची से हम तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के बाद हम फिर इसको ढक के रख देंगे लगभग पाँच मिनट तक, ताकि इसका खुशबू बाहर ना जाए और चिकन में अच्छे से तड़के का खुशबू सौंधापन आ जाए। फिर दोस्तों हम यहाँ पे धनिया पत्ता की तैयारी कर लेते हैं। धनिया ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा फ्रेंड्स। धनिया पत्ता धो लिए हैं और बारीक बारीक काट लिए हैं। अब हम इसमें धनिया पत्ता मिला देंगे। अब नीचे उतार लिए हैं दोस्तों, देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है देख के। अब इसमें हम धनिया पत्ता डाल देते हैं और धनिया पत्ता डालने के बाद हम मिक्स करके अच्छे से मिला के और फिर चार पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे, क्योंकि अभी चिकन बहुत ही गर्म है तो इसकी वजह से जो धनिया पत्ता का खुशबू है वो अच्छे से चिकन में मिक्स हो जाएगा। धनिया पत्ता सॉफ्ट हो जाएगा और अच्छे से दोनों मिल जाएगा। अब यहाँ पाँच मिनट हो चुका है दोस्तों, हम यहाँ पे सर्व करने के लिए अब निकाल रहे हैं चिकन को। अगर यदि दोस्तों मेरा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दें और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक बाय बाय, खुश रहिए, मस्त रहिए।